आज हम पढ़ने वाले हैं मिल्टिजिट्टीजिट्टी इस तरह से कि हम सहीं कि मल्टिप्लिकेशन सबसे फास्ट कैसे किया जा सकता है यह वह भी आसान ट्रीक्ट तो देखते हैं तो जैसे फर्ष्ट डीजिट का देखते हैं तो इसमें हम एक एक जाम्पल ले लेते हैं two into two यह तो simple है इसमें क्या होगा इस तरह का pattern यूज होगा दो दून चार simple है दो दून चार ठीक है लेकिन यह दी दो डिजिट लेते हैं जैसे बन और फाइब लेते हैं कुछ भी ले लो यहां पर फॉर ले लो इस तरह का जो कॉशन रेता है उसमें क्या करते हैं दो डिजिट के उसमें हम पहले इस तरह का पेटर यूज करते हैं फिर क्रोस करते हैं इदर और फिर यह पेटर फॉलो गरते यह दो डिजिट का हो गया है किस तरह से पहले यह पेटर बतलब चार पंजे 20 तो क्या हो जाएगा जीरो हासिल का 2 हो जाएगा फिर यह पेटर क्रोस वाला 4 एकम 4 5 एकम 5 4 और 5 नो और 2 11 का 1 हासिल आया 1 फिर यह पैटन एक एक और एक दो इस तरह से मतलब इसमें इस तरह का पैटन यूज़ करेंगे इसमें पहले यह पैटन यूज़ करां फिर क्रोस फिर इस तरह से ठीक है थ्री डिजिट इसमें जैसे मान लोग कोई संख्या है वन टू थ्री इधर भी सेम ले लेते हैं इनका गुणा करेंगें इसमें पहले यह पैटन फोलो होगा मतलब पहले इस तरह का पैटन फोलो होगा इस तरह का फिर क्रोस होगा फिर क्रोस होगा फिर क्या होगा इनका क्रोस में होगा और फिर पीच का मतलब इस तरह से फिर वापस से दो का दो संक्या का दो डिजिट का और फिर सिंगल डिजिट का इस तरह से करके देखते हैं पहले ये वाला तीन तीया नो फिर दो डिजिट का तो तीन दून छे तीन दून छे छे और छे बारा कि दो हांसी लाया एक फिर तीन डिजिट का इस तरह से यहां क्रोस में और फिर तीन एकम तीन एकम तीन तीन होग preserved दून चार छे और चार दश दस और एक 11 ऐम सि sorta कए का ओंसी लाया एक फिर दू डिजिट का ये दू डिजिट तो चार हो गए और एक पांच पांच का पांच और फिर सिंगल डिजिट का यह एक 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 यह एक यह एक की लाइन में अन्सर आएंगे इसका बेनिफिट यह है अब चार का देखते हैं वान टू थ्री फॉर वान टू थ्री फॉर कोई से भी संक्या ले सकते हैं इसमें क्या पेटन फॉल होगा पहले सिंगल डिजिट इस तरह से फिर दो डिजिट का इस तरह से होता है फिर तीन डिजिट का आपने सीखा इस तरह से होता है फिर चार डिजिट का इस तरह से होगा मतलब इसका और इसका इसका और इसका फिर इसका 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 और इसका यह हो गया फिर तीन फिर तीन पर आएगे इसका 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 और फिर बीच वाले डिजिट का फिर दो डिजिट का और फिर सिंगल इस तरह से देखते हैं इसमें पहले इसका चार चोग को लाはは चे फिर दोड़िजिट का कडि चार ति बारा चार तरिव बारा और वरा को शोरी सोर्य पच्चीस का पांच से लाए ता है 2 फिर 3 का सफ चार दून ऐट का और दीजिट काfik. कि ओम चार का हो आ चार एकम चारा हम चार और चार हें फिर 3 दून 6 दून 6 चे और 6 बारा हो जाएंगे गीं तो क्या हुआ बारा और आट बीस वर 2 बाइश बाइस का दो अंसी लाया 2 फिर 3 का 3 एकम 3 3 एकम 3 चेँ हो जाएगा तो पे खिर 2 एकम 2 दून 4 है ना है चाल तो 4 हो जाया लेंगागे तो यह हो गया 10 और 12 दो हांसी लाया एक फिर दो का दो एकम दो दो एकम दो दो चार हो जाएंगे और एक पांच और फिर सिंगल एक एकम एक इस तरह से इस तरह से हम 1,2,3,4 डिजिट के मल्टिप्लिकेशन आसानी से कर सकते हैं वो भी सिंगल लाइन में और बड़ी आसानी से हैं तो यह सबसे फास्ट तरीका है मल्टिप्लिकेशन करने का थेंक यू